हे गाइज, वेलकम बैक टी और चानल, SSE तरोल, मैं हूँ आपको दोस्त तरोन अगरवाल आज बहुती एक साड न्यूज लेके आया हूँ मैं, सारे SSES प्रिंट्स के लिए यार, जो 13 दिसंबर को आपको वेट था, की हीरिंग हो गी, एन कुछ रिजल्ट आएगा तो वो केस लिस्ट ही नहीं हुआ है, सुप्रीम कोट में, हलाकि मैंने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था अल्रीडी, की 13 दिसंबर को कोई रिजल्ट नहीं आ पाएगा, आपको नेक्स डेट मिल जाएगी हीरिंग की, बट यहां तो केस लिस्ट ही नहीं हो पाएगा तो Two hearing की तो बहुत दूर की बात, next hearing की तो बहुत दूर की बात, देखो जो SSC से related judges हैं, वह हमारे Bob Day आ यह ना झाज़वसर हैं तो Bob Day सर शायद Leaf पर है, तो दूसरा court assigned हुआ है नाज़वसर को, तो constructs फार बात यह ही है, conclusion यह ही है कि यार, case आपका list नहीं हो पाया जो आपको उमीद थी तीन दिन बात कि कुछ hearing में result आएगा तो अब वो और थोड़ा postpone होगा पर चक्कर की बात यह है कि postpone कितना postpone होगा आप देखो जो SSE का leave calendar है ठीक है court का स्वारी SSE का supreme court का उसमें 17 January से लेकर 17 December से 1 January तक winter vacations है ठीक है और winter vacations में तो कुछ काम होगा नहीं obvious ही बात है तो अब आपका जो hearing है next hearing वो 2019 में ही होगी January में ठीक है तो आपको थोड़ा सा और wait करना पड़ेगा इसी इसका ठीक है या बहुत दुख हो रहा है मुझे भी यह चीज देखके कि इतना आपका delay हो रही है सारी चीज़े इतना बहुत time लग रहा है but guys क्या कर सकते है यार this is life अब देखो ना आप आपका यही time आपके आगे वाने 30-35 साल decide करेगा life के आपको यह ना हो कि आप अभी compromise कर लो चीजों से अभी एक दो महीने wait ना करो patience ना करो और उसके बाद पूरी life compromise करो तो आपको बहुत दुख हो बाद में मैं अभी भी आप आपको कौंगो कि पढ़ाय लिखाई मत छोड़ो हिंमत मत हारो मुझे पता है कि यार यह बहुत मुश्किल टाइम चल रहा है मुझे personally बहुत दुख लग रहा है इसी इसका but कुछ नहीं कर सकते हमें wait करना ही पड़ेगा चीजों का और चीज़े अच्छी होंगी यार be positive ठ क्योंकि fact यही है कि जो इस time बे पढ़ेगा inspector वही बनेगा क्योंकि यह life का test है perseverance का test है तो मेहनत करते रहा हूँ ठीक है and मैं आपकी पूरी help कर रहा हूँ अगर आपको कोई भी doubt आता है तो आप मुझे unacademy पर follow करके message कर सकते है direct message कर सकते है वहाँ पर कुछ भी अपने doubts पोच सकते है ठीक है and वहाँ पर हमारा algebra का full course discuss हो चुका है ट्रिगो का course हमें start कर चुक है percentage का course हमारा वहाँ पर चल रहा है तो मैं आपकी हर तरह से पूरी मदद कर रहा हूँ and इस time का कैसी utilization करना है न आपको उसकी strategy भी मैंने आपको बता रखी है वीडियो में इसी channel पे SSC तरुन पे ठीक है उनका link मैं नीचे description में दे दूँगा एक साथ आएंगे तो फिर आपको time ने मिलेगा पढ़ाई करने का ठीक है तो हिंबत मत हरो guys पढ़ाई जारी रखो तो मिलते अपनी next video में till then goodbye and take care